हेलो फ्रेंड्स आज यहुं तमारी साथे शेर करी सीधी अने सरहरीते तयार थे जेता भिंडाना शाकनी रेसीपी तो आप भिंडाना शाकने आपड़े अमुक टिप्स अने स्पेशल मसाला साथे एकदम टेस्टी तयार कर सु तो बोपोरे जम्मामा केबाड़कोना टिफिन मा एकदम जटपड तयार थे जेता भिंडाना शाकनी रेसीपी शरू करी है लाखेली रेसीपी वीडियो साथे जोवा माटे गुगल प्ले स्टोर माथी डाउनलोड करोड नेहास कुक बुक एप साथे मारी चनलने सब्सक्राइब करी बेल आइक़ोन ने जरूर्थी दपावो नवा रेसीपी वीडियो साथी पहला जोवा माटे चट पट तैयार थाई जेतु मसाले दार भीणानू शाक बनावा मही या वजन मा 400 ग्राम जेटला भीणा ने आरीतना मीडियम थिक ने स्वाडा गोड पीसमा कट करीली देलाचे तो भीणाने कट करती वगते आपड़े देने वधू पड़ता पतला पीसमा कट नथी करवाना कारके शाक मा ते थोड़ा स्ट्रिंग थासे साथे आपड़े देने धुए ने एकदम कोरा खरीले वाना छे जो तेमा थोड़ो पन पाणी नो भागा से तो शाक मा चिका शावी जस तो आजे आपड़े आपड़े आ भीणाना शाक ने रेगुलर मसाला साथे एकदम चेटाके दार बनावसु तो मसाला मा मिकसिंग बावल मा अर्दी चमचेलो हर्दर पावडर, बे मोटी चमचेलो धाना जीरू पावडर, तो बिंडाना शाक मा धाना जीरूनू प्रमाण थोडू वधारे होईच साथे मियाई या बे मोटी चमचेटलू लाल मर्चू पाउडर ली देलू छे तो शाक थोड़ू स्पाइसी होए तो खानी खुबध में जावचे मर्चानू प्रमाण तमें तमारा टेस्ट प्रमाणे वद्धू के ओच्छू करीशाको छो साथे एक चमचेटलो सेकेला जीरानो पाउडर औने शाकने चट पटो स्वाद देवा माटे एक चमचेटलो चाट मसाला पाउडर औने मियाई या एक चमचेटलो आमचूर पाउडर ली देलो छे तो मसाला मां आमचुर पाउडर एड करवा थी ते शाक ने थोड़ो टेंगी स्वाधा आपे छे अहिया जो गर्मां आमचुर पाउडर ना होए तो तमें शाक बनी जाए पची तेमां थोड़ो लिमूनो रस एड करी शको छो साथे अर्दी चम चेलो गर्म मसाला पाउडर आने स्वाध प्रमण मीठु आड करी ने बद्धाज मसाला ने मिक्स करी लईए तो रेगुलर मसाला साथे थोड़ो चाट मसाला पाउडर अने आमचुर पाउडर एड करवा थी भिंडा नू शाक एकदम टेस्टी लागया छे तो बद्धा मसाला मिक्स थेने अपड़ो एक मसाला मिक्स तेयार थेग्यो छे तो रेगुलर शाक थी थोड़ो अलग मसाला ने आरितना पिंडा मा कोट करवा थी भिंडो एकदम फ्लेवर फुल बनी जाये छे तो मसालो सारे थे भिंडा मा मिक्स थेग्यो छे अवे आ मसालो भिंडा साथे स्ठेक थेई जाये तेना माटे ते नीउपर बे मोटी चमचलू तेल आटकरी दईए औने तेने सार थे मिक्स करी लईए तेदा में जोई शाको छो के तेल आड़ करवा थी मसालो एक दम सारी ते भिंडा मा कोट थेग्यो छे तवे भिंडाने मसाला साथ पांच मिनिट माटे रहवा दैये जेधी मसालानी एक दम सरस फ्लेवर अपड़ा भिंडा मा एड़ थेई जाए अने अवे फटाफट शाक वगार्व माटे पैंड मा चार मोटी चमचलू तेल आड़ करी दईये तो भिंडाना शाक मा तेलनू प्रमाण थोड़ू वधारे होई छे धमे तमारा टेस्ट प्रमाणे वध्दू के ओच्छू करी शाको छो अवे गरम तेल मा एक चमचलू जीरू, एक पिंचलली हींक अने मैं आईया बे लिला मर्चाना आरीतना लंबाट टुकडा करीली देला छे साथे एक चमचलली आदूनी पेस्ट अने मैं चार्थी पाच लसन्नी कड़ीने आरीतना थोड़ी प्रेस करी देली छे तो लगभग एक मिनिट माज आदू मर्चाने लसन्न साहरीते सत्रड़ाई गया छे हवे में आईया एक कप अने बे मीडियम साइज नी डुंगली ने आरीतना थोड़ा मोटी साइज ना चोरस पीसमा कट करीली देली छे तेने एड करीने डुंगली सेज ट्रांसपरेंट थाए त्या सुधी तेने स्वत्य करी लगए तो भिंडाना शाकमा डुंगली एड करवा थी डुंगली करे मोला इस्थावाने लिदे शाकमा थोड़ी मिठाश एड करया छे भण जो तमें डुंगली ना खाता हो ये तो तेने स्किप्पन करी शाको छो तो लगबग बे मिनिट माज आपणी डुंगली सारीते सतर डाई गये छे आपणी तेने ब्राउन नथी करवानी तो हवी में ये बे मोटी चमजेतला सफेत तल लिदेला छे तेने एड करी ने सारीते सातरी लेए तो शाकमा थोड़ा सफेत तल एड करवा थी तलनो नटिस्वाद एकदम सरस लागये छे साथे मैं ये अर्धो कप अने एक मीडियम साईजना टमेटाना आरीतना थोड़ा मूटआ अने चोरस पीस करीली देला छे तहने add करीणे टमेटाने सार हिते सातरी लईए तो भींडाना शाक मां अपने टमेटाने वधूपर्ता कूख नथी करवाना खाती वक्ते टमेटानो थोड़ो क्राँच एक दम टेस्टी लागे छे तो लगबग एक बिनिट माज आपड़ा टमेटा सार रिचे सत्राई गया छे तो आवे मसाला साथे कोट करेला भींडाने एट करी देए आने वगार साथे सार रिचे मिक्स करी लेगिया तो भींडो भगार साथे सार रिचे मिक्स हेग्यो छे तो हवे डाकन बंद के रावा गरज आपड़े भिंडो थोड़ो सोफ्ट थाए त्या सुझे तेने कुक करवानों छे तो भिंडाना शाक मा भिंडानो एक दम सरस ग्रीन कलर जड़वाई रहे तेना माटे आपड़े ढाकन ने नथी ढाकवानू अने वच्चे वच्चे शाक कुक था तुहोए त्यारे तेने हलावता जावानू छे चेदि दे पैनना तड़िये चूटे नहीं तो शाक ने कुक था ता लगबग माथी 6 मिनेट जहु थाए गियो छे अने आपड़ो बिंडो पहला करता थोड़ो सोफ्ट थाए गियो छे मीनस ते अराउंड 80 परसंट जेटलो कुक थाए गियो छे तहवे आ समय पिंडानने थोडो क्रंची टेस्ट देवा माटे में या त्रोण मोटी चमचेटला सिंगदानाने आरीतना थोड़ा जीना टुकड़ामा कट करीली देलाचे तेने एड करी देए अने हवे तेने मिक्स कैरावगर ढाकन बंद करीने पिंडाने एक दम धीमा गैस पर पाथी 7 मिनिट माटे कुक करी लई अने हवे पाथी 6 मिनिट पाची ढाकन खोली लई तो तामे जोई शाकोचे हो के भिंडाने साकनी साइड्स माथी तेल छूटू पड़ी गियो छे तो अवे तेने हडवे हाथे सार रिते मिक्स करी लई अने भिंडाने चेक करिये तो भिंडो 100 परसंट कुक थेने सौफ्ट थेग्यो छे साथे तेनो एक दम सरस ग्रीन कलर पन जड़वाई रहे हो छे तो अवे गेस नी फ्लेम बंद करी दाई है अने तयार थेला शाको पर थोड़ा कोथवी ना पान स्प्रिंकल करी लई है तो फक्त दससेज मिनिट मा रेगुलर मसाला साथे थोड़ी अलागरी ते आपड़ो चेटा के दार भिंडानों शाक तयार थेग्यो छे एक वार जरूर सी ट्राई कर जो बद्धाने बुवज भावस तो टिफिन मा केबची भोपनना जमवा मा एक दम जटपड तयार थे जतू मसालेदार भिंडानों शाक बनावा लखेली रेसिपी जोती होए तो मैं वेबसाइडने लिंक डिस्क्रिप्चन बॉक्स मा आपे ली छे जो तमने मारी आजनी रेसिपी गमी होए तो मने कमेंट सेक्षन में जरूर ठीके जो जादे मारा वीडियो ने लाइक अने फ्रेंड्स मा शेयर कर जो अने मारी चनल ने सब्सक्राइब करवानू ना बूल सो तो फरी मढ़िये एक नवी रेसिपी साथ